और तो हेवोड़ी सब गाइस विल्काइब बैक तो चैनल फाइनली आचुके एक और कमाल के टिप सेंट्रिक की वीडियो लेकर तो इस आज वीडियो में बात करेंगे कि आपको बीजे माई के अंदर कौन से आउटफिट या फिर कौन सा करेक्टर यूज करना चाहिए अब वीडियो का एंड तक जवड़ी से देखना और वीडियो में यह भी बात करेंगे कि आपको कौन से आउटफिट पेनना चाहिए अगर आप कौन से आउटफिट यूज करना चाहिए उसके लिए और नोर्मल क्लासिक प्लेयर हो या फिर कौम्पी प्लेयर हो तो आपको आउ को जो बंदें भी कोमेंट करते हैं आप कोमेंट में सारे सारे कोमेंट तो हैसा आप कोमेंट या यह जाकता है आपको आउट से लिएउन गया पूर प्रेये श्क्त्रा नहींगे अगर आपको bgvYA कि वीडियो पनाना अच्छा लगता है जैसे the gameplay या फिर मोन्ट या फिर मेरे जैसे the tips and trick वीडियो बनाना अच्का लगता है उसमें आपको wiring बताना है किसी भी तरीका तो आपको use कहा करना है इस Тамहाом पर phy की मुवमेड देखो ज़रा एक बार गैस यह आउटफिट की मुवमेड देखो कितनी बल्क लग रही है ж सकते हो शके प्यारे दिखते हो सकते होके स्पहत आउटफिट यूज्व करो गप बलकि आउट्टिट जरूर से यूज मत करना कि गैस उसको यूज करोगे ना तो इतना अच्छा नहीं लगेगा montage भी and guys आप कुसी भी चीज का gameplay भी डालोगे ना तो इतना अच्छा वो नहीं लगेगा and so guys अगर आप rank push करते हो या फिर आपका device इतना अच्छा नहीं है तो guys आपको महाँ पर हर चीज का advantage लेना चाहिए so guys देखो एक advantage जे भी है कि आपको male character की जगा female character यूज करते हो तो guys आपको cover भी अच्छे से मिलेगा तो यह काफी बड़ा advantage है and guys jiggle भी भाई मतलब bullet dose ज्यादा कर सकते हो क्योंकि guys देख सकते हो आप T1 player काफी ज्यादा जैसे Jonathan को देख लो हमें ऐसा female character यूज करता है वो क्योंकि guys देखो उसका character काफी ज्यादा slim है मतलब पतला है and guys वो जिगल देता है तो भाई काफी ज्यादा bullet dose हो जाती है and guys सामने वाले enemy को easily मार पाओगे so rank push के time पे आपको हर एक चीज का advantage लेके चलना है क्योंकि guys अगर आप male character रखा है और guys गलती से भी मर गए ना आप cover ले सकते हो भाई male character कभी-कभी अपना दिख जाता है वह बट female character में आप छोटे-चोटे cover में छुप सकते हो फो इन चीजों का जरूर से इस्तमाल करना close range में काफी बड़ा advantage देता है इन सब चीजों का अगर आप competitive player हो तो आपको पता ही होगा कि competitive में भाई कितना ज्यादा cover का यूज होता है एक चीज का cover आपको victory दिला सकता है competitive में and guys second चीज होती ही guys sport ना होना अगर भाई zone के बाहर से आरो और enemy को sport नहीं हो रहे हो तो आप easily zone पोच के easily chicken dinner कर सकते हो guys sporting भाई flank के time पर भी काफी ज्यादा important रहती है क्योंकि guys अगर आप किसी को sport हो गए flank के time पर तो आपकी team खत्रे में पढ़ सकती है तो guys आपको करना कहा है न मेप से मिलते जूलते कपड़े पेन नहीं क्योंकि guys देखो अगर आप मेप से मिलते जूलते कपड़े पेन होगे ना तो आप enemy को easily sport नहीं कर पाओगे मतलब आपका enemy जो है आपको easily sport नहीं कर पाएगा उसका आप advantage ले सकते हो and guys आपको female character हमेशा रखनी है क्योंकि guys कभी-कभी female character चोटी रेती है ना तो भाई महाँ पे easily आ जाती है लेकिन guys अगर male character आप use कर रहे हो ना तो भाई महाँ पे वह हलका फुलका दिख गया तो भाई आपके enemy 4-5 एकदम से देंगे ना भाई तो easily आपको निपटा देंगे क्योंकि guys हर जगा से वहाँ पे इस पर आता है आप जड़ा अच्छा भी cover से भार हुए आप easily निपट जाओगे तो guys वहाँ पे female character जरूर से यूज करना क्योंकि guys cover का use काफी ज़्यादा important है competitive के अंदर so guys point number 4 काफी ज़्यादा छोटा सा होने वाले क्योंकि उसमें बात करेंगे अगर आपको outfit भाई कोई फरकी नहीं पड़ता game case भी है आपको कोई खेलने से मतलब भी नहीं मतलब मज़े लेने बस game के so guys देखो आप कोई सा भी outfit यूज कर सकते हो बट वहाँ पे आप female character यूज मत करनाओ कि इस female character देखो उसके outfit काफी ज़्यादा तो आते लेकिन मज़ेदार नहीं होते उसके outfit तो वीडियो मेंने सब कुछ आपको बताई दिया video काफी ज्यादा अच्छी हो लगी हो तो फटा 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 से लाइक और सब्सक्राइब दवा देना और सब्सक्र एंड गाइस वीडियो का फीडिबेक भी दे सकते हैं कोमेंट में तब तक के लिए मैं मिलता हूँ आँ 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 आँ